लो फ्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल किर्केट एक्सपोर्ट में दोस्तो वर्ड कप दो हजार तेइस का उन्तीसवा मुकाबला भारत और इंगलैंड के बीच 29 अक्टूबर को भारत रतन स्रियाटल विहारी वाजपई इकाना किर्केट स्टेडियम लगनव में खेला जाना है और आज के इस वीडियो में इसी इकाना के किर्केट पिच का प्रिव्यू हम करने वाले हैं कुल्मिला के 5 वंडे मुकाबले इस वर्ल्ड कप में खेले जाने थे जिन में से 3 मुकाबला हो चुका है ये 14 मुकाबला है इसके अलावा 3 नौबर निदरलैंड और अफगानिस्तान इस वेन्यू पर आफस में टकराएंगी तो आज के इस वीडियो में इकाना के किर्केट पिछ की और हम देखते हुए ये समझने का प्रयास करेंगे कि भारत इंगलेंड के बीच होने वाला ये मुहत्वपूर मुकाबला और इसके अलावा निदरलैंड और अफगानिस्तान के बीच होने वाली इस मुकाबले में ये पिछ कैसा खेल दिखाएगी अब तक जो मु पिछ की नेचर की ओर अगर हम देखे तो यहां पर हमें बैलेंस क्रिकेट देखने को मिलता है एक तरफ जहां पर थोड़ी अच्छी लाल मीटी की पिछ पर जब मुकाबले होते हैं तो अच्छी बैटिंग पिछ देखने को मिलती है वही पर थोड़ी उच्छाल भरी मुकाबला होगा यह जानने के लिए आप हमसे टेलीग्राम पर जुट सकते हैं जिसका लिंक हमने वीडियो और चैनल के डिस्क्रिप्सम में दे रखा है या फिर लिंक ना काम करें तो सीधे भी टेलीग्राम पर जापके किर्केट एक्सपर्ट वाई वीवेक के नाम से सर् को एड करने के बाद यहां पर अब साथ वंडे मुकाबले हुए हैं इस वर्ड कप से पहले के वल चार मुकाबले इकाना के पिछ पे हुए थे तो इन साथ मुकाबलों में तीन बार पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने तो चार बार चेज करने वाली टीम ने म टोटल में अफगानिस्तानी टीम वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट 194 तक पहुँच पाई थी वैसे इन साथ मुकाबलों में अगर हम पहले इनिंग का स्कोरिंग पैटरन देखे तो 200 से कम दो बार 200 से 249 तक का योग तीन बार 250 से 299 तक का योग भी एक बार और 300 प्लस सिर्फ एक बार जो की हम बताए साथ अफिर के आस्टेलिया के बीच हुए मुकाबले में हमको देखने को मिला वैसे दोस्तों इकाना की बाउंडी देखे तो 65 से 80 मीटर के रेंज में 4 ओर की बाउंडी गभर होती है मतलब यह इसमाल टू मोडरेट किसिम की बाउंडी यहां पर भ एक मुकाबला खेला है इस वर्ल्ड कप के पहले साथ अफिरिका के अगेंच भारती टीम यहां खेली थी लेकिन उस मुकाबले में साथ अफिरिका ने भारत को हरा दिया था तो कुर्मिला के भारत के लिए भी यहां पर रिकार्ट कोई अच्छा नहीं है वैसे अगर हम बा दोलत इस वन्यू पर साथ विकेट पर 311 बना के पहली बार वन्यू पर 300 प्लस का योग बनाती है लेकिन आश्टेलिया की टीम पूरी तरह से कोलैप्स होती है 177 पर आल आउट हो जाती है टीम मैच में गिरते है 17 विकेट तेज गेदवाजों के नाम 10 तो स्पिनर्स के ना विकेट आते हैं खिलाडी तरह न आउट हो जाता वहीं पर जो अंतीम मुकावला इस वन्यू का देखने को मिला था नीदर लेंड है उस लंका के बीच 21 सेक्टूबर में नीदर लेंड 212 बना के इस venue पर all-out होती है उस लंका की टीम 49 वें उभर में 5 विकेट पर 263 करके मुकाबला जीत पाती है और इस मुकाबले में कोल मिला के 15 विकेट गिरते हैं और इन पंदर विक्टों में तेज गेदवाजों के नाम आते हैं 12 विकेट तो इस्पिनर सिर्फ दो विकेट ले पाते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो यह जहां पर तीन मुकाबले हुए हैं इन में से एक बार तो 300 प्लस का योग बना और दो बार 200 से 300 के बीच में पहले इनिंग का योग बना एक ऐसे वर्ल्ड कप में यहां पर अल्मॉस्ट ज्यादातर मुकाबले में 300 प्लस का योग बन रहा है यहां पर थोड़ा सा स्कोर को लगाम देख सा जा रहा है इन तीन मुकाबलों में कुल्मिला के 47 विकेट गिरे पहले इनिंग के 27 विकेट तेजगेदबाजों के नाम यहां पर आते हैं 29 विकेट पहले इनिंग के 15 तसा दूसरे इनिंग में तेजगेदबाजी के 14 विकेट तो हम इसके अलामा दो खिलाडी रनाउट भी हुआ तो हम उमीद करेंगे भारत और इंगलेंड के बीच होने वाला यह मुकाबला भी अच् पार्टी टीम जिस प्रकास के अच्छी ले में है यहीं परजीत के सेमी फाइनल में ओफिसियली पहुंचने वाली पाली टीम बन पाएगी वीडियो में इतना ही एक बाद फिर से अगली वीडियो में आप से मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों